मातृशक्ति पुरुषों, भगवान श्री कृष्ण की अमृतमय वाणी का श्रवण करते हुए हम सभी जहां जिस बिंदु तक पहुंचे हैं, भगवान कह रहे हैं अनन्यश्चिंतयन्तो माम ये जना पर्युपासते तेषां नित्याभियुक्तानां योगक्षेमं वहाम्यहम्। जो अनन्य भाव से सदैव मेरी भक्ति में अपने मन को लगाए रखते हैं, तेषां नित्याभियुक्तानां योगक्षेमं वहाम्यहम्। ऐसे निरंतर भक्ति में तल्लीन भक्तों के योग और क्षेम का वहन मैं करता हूं। योग मतलब जो अप्राप्त है उसे प्राप्त करने में मदद कराता हूं, और जो प्राप्त है उसकी रक्षा करने में भी मैं सहारा देता हूं। मतलब तुम प्रभु के हो तो तुम्हारा योग क्षेम संभालेगा। दो हाथों के बीच दिया जैसे सुरक्षित रहता है, ऐसे कृपा भरे हाथ जीवन की लौ को सुरक्षित रखने में सदैव काम आते हैं। तुम उसके हो जाओ, वो तुम्हारा हो जाए। तुम उसे मान लो, वो तुम्हें अपना ले। शर्त रखी गई, अनन्य भाव से भगवान की भक्ति करने वाले बनो। हमारी भक्ति अन्य भाव से होती है, अनन्य भाव से नहीं। अन्य भाव, अन्य कहते हैं दूसरे को। हम दूसरों दूसरों के साथ लगातार अपने मन को जोड़े रखते हैं। परायों को इंप्रेस करेंगे, अपनों को इग्नोर। बस ये आदत है अपनी सबकी। परायों को इंप्रेस करने में बड़ा ध्यान रहता है। अपने तो अपने हैं ही, दूसरे अपने हो जाएं। जो अपनों को संभाल ना पाए तो परायों को कहां अपना पाएगा। अन्य भाव में मन हर समय रहता है, दूसरों के प्रति ध्यान इधर उधर, लक्ष्य पर ध्यान होगा ही नहीं।
यहां तक कि अपने इष्ट देव में भी हम लोग पूरी तरह समर्पित नहीं होते। कितनी विचित्र बात है। इष्ट देव किसी के कृष्ण हैं, किसी के Shiv, किसी के राम हैं, किसी के गणपति भगवान। इष्ट देव एक बनाए, लेकिन उसके बाद भी ये सोचते रहते हैं कौन सा ऐसा मंदिर है जहां जल्दी कामना पूरी होती है। इसलिए वो लोग भी बड़े विचित्र होते हैं। नहीं, हम तो वैष्णो देवी को मानते हैं, लेकिन पांच छह बार आ गए यहां तक, लेकिन बात नहीं बन पा रही है। दूसरा पूछता है फिर कहीं और गए थे? बोले हाँ, महाकाल के भी दर्शन करने गए, वहां भी मनोती मांगी। फिर कहीं और भी गए, बोले तिरुपति भी होके आए। अब अगला आदमी कहता है इस बार जो है ना शिरडी और ट्राई करके देखो। ट्राई कर रहे हैं, इधर भी उधर भी भटकते घूम रहे हैं। अगर आपका विश्वास गहरा है, एक जगह आप टिक गए अनन्य भाव से, चमत्कार वहीं होंगे, कृपा वहीं होगी। इसलिए एक संत, एक कंथ, एक पंथ, एक ग्रंथ अगर आपकी जिंदगी में है तो चमत्कार ही चमत्कार है। और अगर भटकना ही आदत डाल ली तो फिर कुछ नहीं मिलेगा। इसलिए भटके हुए लोग लगातार इधर उधर अपने तो पूजते ही हैं, परायों के भी पूज के आ जाते हैं। पेड़ पौधे से लेके पहाड़ क्या नहीं, कुछ भी करेंगे, विश्वास कहीं भी नहीं है। ये जो अन्य भाव की पूजा है आपकी, ये चमत्कार नहीं होने देती। चमत्कार अनन्य भाव से ही होते हैं। यही कृष्ण भगवान समझाना चाह रहे हैं। बस ये पकड़ लीजिए आप, एक जगह टिको तो सही। और भगवान एक दो चार पांच दस बीस नहीं है, दस बीस हजार नाम है भगवान के, लेकिन सुनने वाला एक ही है, झोली भरने वाला एक। और कौन सी जगह नहीं है वो, हर जगह तो है। अगर और मंदिर में भी मूर्तियां हैं, प्रणाम सबको करना और सब में अपने उसी रूप को देखना जो आपके इष्ट देव है। तो फिर आप देखिए कि कामना पूरी होती है। एक माता बोला करती थी, बूढ़ी माता थी, हे भगवान, हे हनुमान जी, हे दुर्गा माता, हे Shiv जी, हे विष्णु भगवान, कामना पूरी करो। तो सब बोलते थे इतने सारे नाम क्यों? बोले कोई तो सुनेगा ना, पता नहीं कौन काम आ जाए।
इसलिए जब आप एक में अपने आप को देखोगे ना और एक के प्रति श्रद्धा रखोगे तो वो एक ही अनेक रूपों में प्रकट होता हुआ आपके अंतर में कृपा करेगा। तो एक नाम जपते जपते इतनी ज्यादा आदत बनाइए कि आपकी हिचकी में, डकार में, सुख में, दुख में बस वही नाम प्रकट होना चाहिए। श्वास श्वास में नाम जपने की आदत पड़ जाए, जिधर देखें उधर वही, उसी का रूप दिखाई दे। तो फिर ये याद रखना कि आपको महसूस होगा कि कोई हाथ है जो मेरे सिर पर हर पल है, जो सहारा बनकर मेरे साथ साथ चलता है। कहीं भी आपको दुर्बलता अनुभव नहीं होगी, हर पल आपको शक्ति का ही अनुभव होगा। इसलिए अपने गोविंद के प्रति अगाध श्रद्धा रखकर उसी में तन्मय होकर, कृष्णमय होकर, गोविंदमय होकर नाम जपते हुए, उसी के लिए कर्म करते हुए जीवन को आगे बढ़ाएं। इसको भगवान कहते हैं योग युक्त होना। Gita के बारहवें अध्याय के आठ श्लोक बड़े अद्भुत हैं, उसको बोलते हैं अमृताष्टकम। आठ, आठ अमृत हैं उनमें भगवान एक श्लोक में यह भी कहते हैं, संतुष्ट सततम योगी यत्तात्मा दृढ़ निश्चय मयि अर्पित मनोबुद्धिर यो मद भक्त स मे प्रिय। यतात्मा, जो मुझसे निरंतर जुड़ा हुआ है। एक स्थान पर और भगवान कहते हैं, योगी युंजीत सततम आत्मानम रहसि स्थित, वह मेरा प्यारा भक्त जो नित्य निरंतर मुझ में अपने मन चेतना को जोड़े हुए है। रहस्य स्थित, एकांत में इच्छाओं से रहित होकर एकाकी यच्चित्तात्मा निराशी अपरिग्रह, एकांत में अकेला होकर जो मुझे ही पुकारता है, मुझसे ही जुड़ा हुआ है, वह मेरा है। तो अपने घर में एक स्थान भगवान का ऐसा जरूर बनाओ जहां श्रद्धा भाव से आप शांत होकर, निश्चिंत होकर, सात्विकता के साथ अपने प्यारे को पुकार सको।
जहाँ आपके चप्पल जूते अपवित्रता प्रवेश न करे, जहाँ दुनिया का शोर प्रवेश न करे, एक कुटिया ही सही भले ही अपनी छत पे बालकनी में कहीं भी बनानी पड़ जाए। पूरी दुनिया को मिलने के लिए ड्राइंग रूम है आपके पास, लेकिन दुनिया के मालिक से मिलने के लिए भी तो कुछ होना चाहिए ना, उसके लिए भी तो जगह दीजिए। और अगर जोश में आके लोग बना भी लेते हैं तो फिर घर का सामान उसको स्टोर रूम बना देते हैं, उसमें ट्रंक भी रखे हुए हैं, अटैचियां रखी हुई हैं, गद्दे रखे हुए हैं, रजाइयां रखी हुई हैं, और इधर उधर का सामान जो कहीं नहीं रखा जा सकता भगवान जी वाले स्थान पे रख के, और वहीं भगवान जी, आप तो छोटे में ही रह लेते हो प्रभु जी। उससे भी चमत्कारी लोग वो हैं जो भगवान को ऊपर टांग के बस खड़े खड़े वहीं हाथ जोड़ लेते हैं, बस यहीं से आपको लिस्ट सुना देंगे, भगवान अपनी डिमांड की बस पूरी कर देना, अगली लिस्ट बाद में बता देंगे। घर में जगह तब बनती है जब दिल में जगह होती है। इससे पता लगता है कि आप कितना महत्व देते हैं भगवान को। जब आप अपने मंदिर को सजाएँ, संवारें, प्यार से वहां बैठें, कभी अपने आंसुओं से प्रार्थना करें, कभी अपनी मुस्कुराहट से प्रार्थना करें, कभी गाकर प्रार्थना करें, कभी धन्यवाद पूर्वक प्रार्थना करें, कभी दंडवत प्रणाम करते हुए कहें कि मेरे घर में अगर खुशियां हैं तो तेरी कृपा के कारण है मेरे भगवान, ये जिंदगी चल रही है तेरे सहारे, संभालने वाला तू, चलाने वाला तू, तो ही तो सब कुछ है। तो अपने भगवान के दर पर जाके जब खड़े भी हो ना, तो एक बात का ध्यान रखिए, समय निश्चित कर लो मिलने का, एक बार टाइम ले लो भगवान से, बस इस समय भगवान मिलने का समय दे दो आप, 5 बजे, 6 बजे, 7 बजे, एक निश्चित टाइम ले लो ना। और फिर जाने से पहले 5 मिनट पहले अपने मंदिर के बाहर खड़े होकर नाम जप करो। वो आपकी इंतजार करे ऐसा नहीं, आप इंतजार करो, मूड बनाओ अपना, वहाँ खड़े होकर याद करो क्या क्या मेहर, कैसी कैसी कृपा, कैसे कैसे मेरे भगवान ने मुझ पर दया की है और कितने कितने भक्तों पर कब कब कैसे कैसे दया की है, कैसे वो रक्षा करने वाले हाथ उसके आगे आते हैं और वो संभालता है। सारी चीजों को सोचते सोचते इतने गदगद हो जाओ कि बस वहीं से आपका मन इतना तल्लीन हो जाए कि जैसे ही मंदिर में प्रवेश किया तो घुटनों के बल बैठकर एकदम सिर झुका के प्रणाम करना और कहना, भगवान मैं आ गया, मेरे प्रणाम स्वीकार करो। फिर अपना आसन संभालिए।
जब तक आप द्रवित नहीं होंगे, जब तक आप पिघलेंगे नहीं, बात बनेगी नहीं। अपने आप को पत्थर मत बनाए रखो। और भगवान के स्वरूप को जब देखते हो ना, मंदिर में जाते हो तो मूर्ति बहुत अच्छी सजी हुई, बहुत अच्छे पत्थर से बनी, संगमरमर बहुत अच्छा है जी, सजावट भी बहुत अच्छी है। जब तक आप ये सब देखते रहोगे तब तक आप भगवान से नहीं जुड़े। जब उसमें से पत्थर गायब हो जाता है और साक्षात भगवान सामने महसूस होने लग जाता है, आपकी श्रद्धा साक्षात दर्शन कराने लग जाए ठाकुर का, तो समझ लेना चाहिए कि प्रकाश आपके अंदर आना शुरू होगा। वैसे भी एक नियम ध्यान रख लीजिए, मंदिरों की जो मूर्ति स्थापना होती है तो वहां पर एक तो गुंबद जो बनाया जाता है उसके ऊपर कलश लगाते हैं। कलश जो है तांबे का, पीतल का, चांदी का, सोने का। कॉस्मिक एनर्जी को अपनी ओर आकृष्ट करने के लिए सुचालक धातु को ऊपर लगाते हैं, और वो भी कलश रूप में। जिस तरह से आप लोग जो है वो अपने डायरेक्ट टू होम वाला जो आपका जो डीटीएच जो आपकी छतरी होती है ना टीवी वाली, तो उसमें भी एक नोक से निकली होती बीच में, ऐसे छतरी होती बीच में नोक निकली, बस उसको उल्टा कर दीजिए आप ऐसे, उसमें जो है डोम जैसे बना हुआ है, ऐसे आपके मंदिर का डोम बना हुआ, और उसकी जो कीली सी बाहर निकली हुई ना कलश की, वो ब्रह्मांड में फैली हुई दिव्य ऊर्जाओं को अपनी तरफ खींचने का काम करती है। और नीचे जब मूर्ति स्थापित की जाती है तो जो अहमदाबाद में महारा-, गुजरात में मंदिर बनाने में जो एक्सपर्ट हैं सोमपुरा, वो लोग अपनी बातचीत में, क्योंकि दो तीन मंदिर हम लोगों ने उनसे बनवाए, स्टोन लगाते हैं ज्यादातर मंदिरों में। हमने पूरे देश में लगभग चौबीस मंदिरों की स्थापना की, देव मंदिरों की। तो एक नियम है उनका कि नीचे इस तरह से तांबे की धातु का प्रयोग करते हुए, जमीन से अर्थिंग करते हुए, और उसके बाद बेस बनाते हैं कि जहां मूर्ति की स्थापना होगी, और मूर्ति भी उस संगमरमर की हो जिस जो बेदाग हो। लाखों सालों का ताप सहने के बाद उसके अंदर वो विशेषता आ जाए कि ऊर्जा को ग्रहण करे।
उसके बाद मंत्र पाठ करते समय जब प्राण प्रतिष्ठा होती है और आप सामने खड़े होकर भगवान का नाम जपने लग जाते हैं, तो वो जो रूप आप सामने देख रहे हैं सिर्फ वही नहीं है, जो ब्रह्मांड में विश्व आत्मा, जो परमात्मा है, वो अपनी ऊर्जा के साथ साक्षात आपके सामने होता है। अगर आपकी श्रद्धा गहरी है तो आपकी मनोकामना जरूर पूरी होती है। जितना पुराना मंदिर जाप करते करते वहां जागृति पैदा कर दी, वहां का ओरा पूरा का पूरा उस तरह का बन जाए कि जब आप बैठे पुकारने के लिए तो वो तरंगे आपके मन मस्तिष्क में सिर से लेकर पांव तक फैल जाएं, तो अपने आप कमाल होने लगता है। हम लोगों ने उत्तर काशी से लेकर और रानीखेत, अल्मोड़ा से ऊपर कौसानी, उस पूरे भूभाग में एक समय था जब साधना के लिए जाते थे त्रिशूल तक के भाग तक, तो जगह जगह देखा कि जो पुराने जिन मंदिरों में शिवालय में कोई जा भी नहीं रहा, वहां जंगल तक में कोई बना हुआ है, वहां जाके बैठे लोग तो नहीं आते, लेकिन बैठ के थोड़ी देर वहां ध्यान करके देखा, जाप करके देखा, इतनी अद्भुत तरंगें आती हैं, इतनी अद्भुत, पूरा शरीर जैसे रोशनी से भर जाता है। एक बार हम लोग कुछ लोगों को लेकर गए जागेश्वर। जागेश्वर और बागेश्वर दोनों स्थान बहुत अद्भुत हैं। आप लोग कभी उधर जाएं तो दर्शन करना। तो शाम का समय था, चलते चलते जैसे हम लोग पहुंचे तो वहां aarti हो रही थी उस समय। जैसे हम जाके खड़े हुए और पंडित ने, पुजारी ने वो जो शंख ध्वनि की, ये शंख ध्वनि भी बहुत अद्भुत है, बहुत बड़ा प्रभाव घंटा नाद का और शंख ध्वनि का। अपने घर में शंख ध्वनि किया करिए, घंटा नाद किया करिए, आपके बहुत सारा ओरा तो इसी से क्लीन हो जाएगा, आपकी अला बला तो इसी से निकल जाएगी। aarti हो, चार पांच चीजें मिला करके आप अपने घर में धुनी दें। ये जो गौ के गोबर का उपला होता है, इस पे जो धुनी दी जाती है ना, गौ के पास तो वैसे ही भगवान की बहुत सारी शक्तियां हैं, वो धुनी बहुत काम करती है। गौ के गोबर के उपले पर लोबान, चंदन पाउडर, गुड़ की शक्कर और गूगल, ये चार चीजों की धुनी दे के देखिए आप। शंख ध्वनि हो, घंटा नाद हो, पूरा घर ही आपका एकदम पूरा क्लीन। ये जो बात बात में कलह कलेश, बिना बात के घर के अंदर समस्याएँ, शनिवार वाले दिन नमक वाला पोछा लगाइए घर में और उस दिन सारे जाले साफ करो। घर में रोशनी जरूर आने दो। गंदे संदे पांव लेकर घर में नहीं पहुंचना चाहिए हर जगह। और पूरी कोशिश कीजिए कि भोजन में और bhajan में इकट्ठे बैठने शुरू कर दें, आपके घर में बरकत पड़नी शुरू हो जाएगी, कृपा होनी शुरू हो जाएगी। जिस घर में ज़्यादा कलह कलेश होती है वहाँ अशांति ज़्यादा बनती है, बीमारियां आने लग जाती हैं। तो जैसे हम लोग aarti में वहाँ शामिल हुए, शंख ध्वनि हुई, आंखें बंद की, देवदार के वृक्ष चारों तरफ, और सांझ का वो धुंधल का जैसे फैल रहा था। बस उस समय जैसे उस निर्जन में आवाज शंख ध्वनि की गूंजी, अचानक जैसे पूरा प्रकाश अंदर से ही, बाहर से नहीं आ रहा, बाहर अंधेरा है, अंदर से ही पूरे शरीर में भर गया। अब हम तो तल्लीन, और वो पुजारी पूजा करते करते, aarti करते करते, उनका बेटा जो है वो उन दिनों हमारा कार्यक्रम जो है वो जी टीवी पे सुबह सुबह सात बजे आया करता था, जिसमें हम लोग जो है अस्सी दिनों तक Gita पर मैंने एक ही जगह बैठकर pravachan किए थे, वो प्रसारण आता था। तो पीछे जो है वो पुजारी का बेटा खड़ा हुआ था, वो पूजा करते करते पुजारी को हिलाया, हिलाते हिलाते कहा देखो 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 देखो, वो खड़े हैं पीछे, वो खड़े हैं। और मेरा भी हाथ हिलाया और कहे पिताजी पिताजी उधर, और मैं ध्यान हटा मेरा। मैंने कहा aarti करने दो अभी। aarti पूरी हुई, वो पुजारी जी मेरी तरफ आए, बोले रोज तो सुनता हूँ, टीवी पे देखता हूँ, आप यहाँ पहुँच गए हो। मैंने कहा महाराज जब आप पूजा कर रहे थे ना, ये जो आपकी जगह है ये बहुत अद्भुत है। नहीं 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 नहीं, जगह तो अद्भुत है महाराज, आशीर्वाद दो मेरे बेटे की नौकरी वोकरी लग जाए। मैंने कहा मुझे जो यहाँ मिल रहा है वो आपको भी तो मिल सकता है। यहाँ खड़े खड़े जो अभी हम लोग महसूस कर रहे हैं वो बड़ा अद्भुत है। नहीं नहीं, आप आशीर्वाद दो। आदमी बाहर सोचता है कि कहीं और आशीर्वाद है, और जब के देखा जाए तो उसके सिर पर वहीं आशीर्वाद हो रहा होता है। अगर वो अपनी श्रद्धा गहरी करके खड़ा हो, वहीं चमत्कार हो जाए।
करता रहूँ गुणगान, दो ऐसा वरदान।
The World Awakening Mission of Canada welcomes His Holiness Sudhanshu Ji Maharaj and Dr. Archika Didi Ji. Divine Talks by His Holiness Sudhanshu Ji Maharaj, 23rd and 24th August 2023, 6:30 to 8:30 p.m. 26th and 27 August, 5 to 8 p.m. Blissful Life Meditation by Dr. Archika Didi. 25th and 26th August, 10:30 to 12 p.m. Location Brampton Triveni Mandir. Contact details.